आधुनिक इंजिनियरिंग का चमतकार द्वारका एक्सप्रेस वे भारत के प्रधान मंत्री मननियन नरेंद्र मोदी जी के नित्रत्तु में दिल्ली को हरियाना से जोडने वाला द्वारका एक्सप्रेस वे देश का पहला एलिवेटेड एक्सप्रेस वे है जो कई मायनों में खास है चार पैकेज वाले इस राजमार की कुल लेन 22 लंबाई 563 किलोमीटर है एनेच आठ पर शिव मूर्ती से शुरू होती ये सड़क खेर की दौला टोल प्लाजा पर खत्म होती है इस परियोजना के निर्मान में देश में पहली बार 1200 पेरों को री ट्रांस्प्लान किया गया देश की पहली 3.6 किलोमीटर लंबी और 8 लेन चोड़ी अबन टनल भी इस प्रोजेक्ट में शामिल है हरियाना में सिंगल पियर पर बनी 34 मीटर चोड़ी 8 लेन एलिवेटेड रोड स्टेट अफ दी आठ आर्किटेक्टर का नमूना है इस एक्सप्रेस कंट्रोल अबन एक्सप्रेस वे के सर्विस रोड पर एंट्री पॉइंट्स का निर्मान किया गया है जिससे ट्राफिक कंजेशन नहीं होगा इस आठ लेन ग्रेड ओपरेटेड एक्सप्रेस वे के दोनों तरफ तीन लेन सर्विस रोड हैं इस परियोजना का सडक नेटवर्क चार लेवल का है जिसमें टनल, अंडर पासेज, अट ग्रेड रोड, एलिवेटेड फ्लाइओवर तथा फ्लाइओवर के उपर बना फ्लाइओवर शामिल है इस हाईवे के निर्माण में दू लाख मेट्रिक टन स्टील का उपयोग किया गया, जो विश्व विख्यात आइफिल टावर के निर्माण में लगे स्टील से तीस गुना ज्यादा है इस परियोजना में 20 लाख क्यूबिक मीटर सिमेंट कॉंक्रीट का उप्योग किया गया जो बुर्ज खलीफा के निर्मान में इस्तमाल किये गए सिमेंट से 6 गुना अधिक है ये एक्स्प्रेस्वे अत्यादोनेक इंटेलिजन ट्रांस्पोरेशन सिस्टम से लैस है ये परियोजना पूरी तरह से पूर्ण होने पर द्वारका से मानेसर सिर्फ 15 मिनिट में मानेसर से IGI एरपोर्ट 20 मिनिट में द्वारका से NH1 सिंधु बॉडर 25 मिनिट में तथा मानेसर से NH1 सिंधु बॉडर 45 मिनिट में पहुँचा जा सकेगा उन होने पर यह सड़क द्वारका के सेक्टर 25 के इंटरनाशनल कन्वेंशन सेंटर की कनेक्टिविटी को मजबूती प्रदान करेगा तथा IGI एरपोर्ट तक यात्रा के लिए नया विकल्प देगा इस एक्सप्रिस वे से दिल्ली NCR में प्रदूशन कम होगा दिल्ली की पश्चमी हिस्से की गुरू ग्राम से कनेक्टिविटी बहतर होगी State of the Art Architectural तकनीक से बना द्वारका एक्सप्रिस वे भारत के बुन्यादी सनरचना के परिद्रिश्य को अत्याधोने करने का प्रयास है